बाबा के दरबार बा, ढहत घर बार बा, माई बेटी के आग में झोंकत यूपी सरकार बा। का बा यूपी में का बा? अरे बाबा के डीएम तो बड़ी रंगाबाज बा, बाबा के डीएम तो बड़ी रंगाबाज बा। कानपुर देहात में ले आइल राम राज बा, बुलडोजर से रौंदत दीक्षित के घरवा आज बा। अरे यही बुलडोजरवा पे बाबा के नाज बा। का बा यूपी में का बा?
नमस्कार दोस्तों, ये है Neha Singh Rathore. यूपी चुनाव के टाइम पर इनका यूपी में काबा गाना काफी पॉपुलर हुआ था। साड़ी में दिखी लोक गायिका नेहा सिंह चर्चा में आ गई थी। सोशल मीडिया से लेकर टीवी चैनलों की डिबेट में वो दिखाई देने लगी। अब एक बार फिर उनकी चर्चा हो रही है, लेकिन मामला थोड़ा अलग है। नेहा सिंह के नए गाने यूपी में काबा पार्ट टू के लिए UP Police ने नोटिस भेजा है। उनसे सात सवालों के जवाब मांगे गए हैं। नेहा पर आरोप है कि वो अपने गाने से समाज में नफरत फैला रही है। तीन दिन के अंदर नेहा को जवाब देना होगा। जैसे ही यह खबर सामने आई, समाजवादी पार्टी से लेकर आम आदमी पार्टी के नेता योगी सरकार पर बरस पड़े। अखिलेश यादव जी ने तो पूरी कविता लिखकर ट्वीट कर दी। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने कहा कि क्या एक लोक गायिका की आवाज से इतना डर गई है बीजेपी? तो उन्होंने कहा कि कानपुर देहात में ऑलरेडी इतने सारे इंसिडेंट्स हो चुके हैं जो क्रिटिसिज्म डिजर्व करते हैं, जैसे कि माँ बेटी को जिंदा जला दिया जाता है, प्रशासन की बर्बरता, आग लगी, बुलडोजर, ये सारी चीजें हुई। इन्होंने हमेशा से घटनाओं और मुद्दों पर गीत लिखा है। यूपी चुनाव के टाइम पर भी जब गाया था तो इनके बारे में कमेंट्स की गई थी। और इन्होंने ये भी कंप्लेन किया है, अंबेडकर नगर में इनके ससुराल में पुलिस वाले जीप में भरकर पहुंच गए थे, जैसे किसी क्रिमिनल को पकड़ने जा रहे हो। इतना क्या क्रिमिनल एक्टिविटी इन्होंने किया है, गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज ही तो किया है। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं दोस्तों, UP Police की नोटिस में क्या है। मैंने जो सात सवालों के बारे में बताया ना, वो सात सवाल क्या थे? बड़ा अजीब सवाल है दोस्तों। नंबर वन, क्या वीडियो में आप खुद हैं या नहीं? सवाल दो, जिन इंटरनेट मीडिया प्लेटफॉर्म पर ये गाने पोस्ट किए गए हैं, क्या Neha Singh Rathore खुद चलाती है या कोई और चलाता है? सवाल तीन, क्या वीडियो को आपने यूट्यूब और ट्विटर पर अपलोड किया? सवाल चार, पुलिस ने पूछा है कि जो गाने उन्होंने गाए हैं वो उन्होंने खुद लिखे हैं या किसी ने दिए हैं? सवाल पांच, गाने लिखने और गाने का आधार क्या है? सवाल छह, क्या Neha Singh Rathore चैनल और Neha folk singer Twitter account आपके हैं या नहीं? सवाल सात, अगर ये प्लेटफॉर्म आपके हैं तो क्या आप इनका इस्तेमाल करती है या नहीं? तो बड़े अजीब सवाल है दोस्तों। इन सवालों से ये क्लियरली पता चलता है पुलिस या गवर्नमेंट ये पता करना चाहता है कि Neha Singh Rathore के पीछे कोई है तो नहीं, ये कोई पॉलिटिकल कॉन्स्पिरेसी तो नहीं। जो भी है, नेहा का कहना है कि लोगों को खुद ये गाना सुनना चाहिए, तब पता चलेगा कि क्या इसमें समाज में कोई एनिमिटी या वायलेंस फैल रही है।
अब देखिए दोस्तों, बात यह है, Neha Singh Rathore जो कर रही है इसे बोलते हैं कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म। डेमोक्रेसी में कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म का एक इंपॉर्टेंट रोल है। ये ऐसा एक चीज है दोस्तों जो एक डेमोक्रेसी को लाइव रखता है, जिंदा रखता है। आज की डेट में कई सारे लोग ऐसे सोचते हैं कि अगर उनके पसंद वाला पॉलिटिकल पार्टी रूलिंग पर आते हैं तो उनकी तारीफ करना चाहिए, उन्हें ओवरवेलमिंग सपोर्ट प्रोवाइड करना चाहिए, वो उन्हें अच्छा गवर्नेंस प्रोवाइड करने में, अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन प्रोवाइड करने में मदद करते हैं। पर एक्चुअली ऐसा नहीं है दोस्तों। Constructive criticism is the key. एक डेमोक्रेसी में अगर आप एक गवर्नमेंट की तारीफ ही करते रहोगे तो वो गवर्नमेंट कभी भी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे पाएंगे। ये केवल गवर्नमेंट्स के लिए नहीं, इंडिविजुअल्स के लिए भी एप्लीकेबल है। आप सोचिए दोस्तों, अगर आपके दोस्त जो है आपका हमेशा तारीफ करता है, ठीक है, आप जो भी करते हैं दोस्त ताली मारते हैं, मतलब आपके सामने कोई चैलेंजेस ही नहीं है, तो आपका जो लेवल है वो कभी अपग्रेड नहीं होगा। हो सकता है आपका करंट लेवल अच्छा हो, पर वो लेवल से कभी आप ऊपर नहीं जाओगे क्योंकि आपके सामने कोई चैलेंजेस नहीं है। The same thing is applicable towards government also. Government की तारीफ करते रहेंगे लोग, कभी भी गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज नहीं करेंगे, तो गवर्नमेंट का जो लेवल ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है वो कभी ऊपर नहीं जाएंगे। देखिए, टाइम के हिसाब से नीड्स एंड रिक्वायरमेंट्स भी अलग होते हैं, उसके हिसाब से गवर्नमेंट को अपना पॉलिसीज एंड इंटरवेंशंस भी चेंज करना होगा। अगर एक गवर्नमेंट वो नहीं कर पा रहा है, सिचुएशन के हिसाब से, सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहा है, तो उन्हें क्रिटिसाइज करना चाहिए, हंड्रेड परसेंट क्रिटिसाइज करना चाहिए। ऊपर से गवर्नमेंट का केयरलेसनेस की वजह से, इनएफिशिएंसी की वजह से या फिर इनकैपेबिलिटी की वजह से लोगों का जान चले जा रहे हैं, तो हंड्रेड परसेंट क्रिटिसाइज करना चाहिए। वो क्रिटिसिज्म से ही एक गवर्नमेंट सीखेंगे, अपनी तरफ से जो गलतियां हुई है उसे सुधारने की कोशिश करेंगे, है कि नहीं। जैसे कि देखिए दोस्तों, कोविड नाइनटीन पैंडेमिक का सेकंड वेव के टाइम पर ऑक्सीजन सिलेंडर्स की कमी की वजह से कई सारे लोगों का डेथ हुआ था। एक्चुअली वो गवर्नमेंट की तरफ से एक फॉल्ट था, तब बहुत क्रिटिसिज्म फेस करना पड़ा गवर्नमेंट को। तो अभी वो गवर्नमेंट सोचेंगे इस तरह एक डिजास्टर आने से पहले वो अपने आप को तैयार रखेंगे ताकि लोगों का जान बच जाए, है कि? ये सबके अलावा जब क्रिएटिव लोग लाइक म्यूजिशियंस, कॉमेडियंस, कार्टूनिस्ट अपने तरीके से एक एक इश्यूज का रेलेवेंस आम जनता को समझाते हैं, उनके तरीके से गवर्नमेंट को या पुलिस को क्रिटिसाइज करते हैं, उसे पॉजिटिव साइड में लेना चाहिए और उसे सुधारने के लिए क्या करना चाहिए उसके बारे में एक एक गवर्नमेंट को या पॉलिटिकल पार्टीज को सोचना चाहिए। ऐसा नहीं है कि उन्हें चुप कराने के लिए या फिर क्रिटिसिज्म को खत्म करने के लिए पावर का इस्तेमाल करो। ये इंडिया में केवल एक पॉलिटिकल पार्टी नहीं, अनेक पॉलिटिकल पार्टी किए हैं। तो कुल मिलाकर एक डेमोक्रेसी में एक्चुअल पावर लोगों के हाथ में है दोस्तों। वो पावर को केवल गवर्नमेंट को प्रेस करने के लिए नहीं या फिर गवर्नमेंट की तारीफ करने के लिए नहीं, उन्हें क्रिटिसाइज करने के लिए भी यूज करना चाहिए, उन्हें करेक्ट करने के लिए भी यूज करना चाहिए। जहां पे जो बोलना चाहिए वो बोलना चाहिए, तब जाके quality and efficiency of governance maintain रहे। इस बारे में आपका क्या ओपिनियन है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। Thank you for watching, bye bye, have an.